नंबर होने नंबर मने बता दिये मैं बताओंगा नंबर तो वैसे चुका नंबर बता दिये और देख लांगे के कता रहें कैंने करा है भाइस सारे वयन राव राव और आपको एक और नई ख़बर देधा एक नए आपडेट देधा कल जो बटूकला वड़े जो साथी थे अपने बटूकला थाने के अंदर आने वड़ा एक गाउं था किडान वहाँ अपने साथी थे तीन एक कुलदीप, एक सज्जन लंबा और एक राजिस मलापुर जो इसार जिले वड़े थे उन्होंने एक ताड़ा तोड़ा था उस मकान का ताड़ा तोड़ा था जिस मकान के कागजात जनता सरकार मोरचा ने बैंक को लगाए हुए थे और ये चैलेंज है हमारा बैंकों को भी और पुलिस को भी कि तुम लोग इन लोगों को गिरफतार करो इनके उपर मुकदमा दरज करो और हम आपको बताते हैं कि तुम्हारी जड़ों को कैसे उखाड़ा जाएगा फिर आपको ये मालूम पढ़ना चाहिए कि जो फ्रॉड कर रहे हैं बैंक इसके बारे में सारे के सारे देश को पता है जो जो व्यक्ति जनता सरकार मौर्चा को जानता है जिस व्यक्ति ने भी जनता सरकार मौर्चा की कार्या परनाड़ी देखी है उनको मालूम है कि जनता सरकार मौर्चा के आदमी सच के साथ खड़े हैं आप शेर कर दो इसको मैक्सिमल लोगों तक पचाओ थानेदार उठाके ले गए हमारे आदमियों को तीन लोगों को जिनका नाम मने कमेंट बॉक्स में भी लिखा हुआ है कुल्दीप, सज्जन और राजेश को आपको पता लगे कि ये तो मोत महेंगा पड़ेगा बैंकवाडों को कौन से उनके उपर आरोप लगेंगे, कौन सी दाराईं लगेंगी हम थानेदार को एक बात जरूर को भाई सारे जणे थानेदार ना फोन करके ये जरूर कहना है कि बैंक को हमने आवेदन दिया हुआ था और उसके बावजूद बैंक ने कोई जवाब नहीं दिया कि वो लोग जबरदस्ती आउक्षन पर आ गए हैं कि मर्जी से जब मर्जी किसी की मकान का ऑनलाइन आउक्षन कर दो जितने भी लोग इस देश के अंदर हैं, इस धर्ती पर बैठे हैं वो इस जान लो भाई अगर आपने बैंकों की ओनलाइन निलामी से कोई जमीन अगर खरीद ली तो आपको उसका कबजा नहीं मिलने वाला ये जनता सरकार मोर्चा एलान कर रहा है कबजा नहीं मिलेगा उसका पहले से कोई जमीन बैंकों के कबजे में उदो बात नहारी है आज के टाइम पर बैंक जबरदस्ती मकान को निलाम अपने आप उनलाइन करने लगे वो नहीं चलेगी ड्रामा हम आपको बता दें कि भाई अपन लोग जो साथी हैं जनता सरकार मोर्चावाडे वो इस टाइम पर हम भरतपूर में हैं यह आप देखोगे जनता सरकार मोर्चावाड दिनांक 22,23 और 24 का ट्रेनिंग चला हुआ है भरतपूर में राजस्थान के अंदर तो इसलिए हम लोग तो जो है वो आ नहीं पाएंगे आपके मत्रब वहाँ पर सपोर्ट में लेकिन यह बहुत बड़ी आप मज़ेदार काम हो गया कि इब जो इब तो शाम का टाइम है सारा सेशन्स खतम हो गए थे और हम लोग अगले उसकी त्यारी कर रहे है कि कल का क्या प्रोग्राम है आप लोगों को क्या करना है वहाँ से राजेश मलापूर का नंबर आपके पास है नहीं है तो इसारवाले गुरुप में है इसारवाले गुरुप के साथियों से संपर्क कर लो कुल्दीप के पास नंबर है उससे संपर्क कर लो थानेदार का नंबर है थानेदार का नंबर है कि किसी के पास रहे भाई कि जन्ता सरकार मोर्चान है आवेदन लगाया हुआ था और उस आवेदन का जवाब बैंक को ने दिया नहीं और जब ये पता कन्फरम हो गया कि बैंक फराओड कर रहे हैं लगी ने दोकला दे जब बैंक ये फराओड कर रहे हैं तो अब मजबूरी में उसको तोड़ना पड बताए देमन ने अच्छा नंबर देब रहाओ ये नंबर है डबल एट वन फोर जीरो वन वन और सैवन जीरो एट मैं दुबारा से लिख के दे रहा हूं ये उपशिल नंबर होता है ये उठाना ही पड़ता है उनको ये नंबर है वह एक बदी एक बदी आवरा से मैं मेसेज लिख देता हूँ थाना एसेचो थाना एसेचो थाना भट्टू कला इस टाइम पर जो वान ड्यूटी है वो ओम परकास भाई की है तो ओम परकास भाई जो थानेदार हैं उनको मेसेज है यह डबल एट वन फॉर जीरो डबल वन सेवन जिरो यह नंबर है जी मैं वैसेच भी कर दिया है ऐसेचो थाना भट्टू कला ओम परकास जी पर इसमें सेंड का अवशन आ गया होन परकास भी लिख दै घा सिछया मिस्टर ऺई लगा दिए अभी के लिए अगर वह अच्छे नहीं तो मिस्टर उतार देंगे हम अपना लेवर्ट मैसिज मैंने कर दिया है आप लोगों के पास इस एसे चुछ साब को कहो कि या तो न्युकाद होते हैं बहुत बढ़िया कर दिया या न्युकाद हो बहुत उल्टा काम कर दिया दोनौँ केस में आपन तो इंतजार कर रह हैं अभी तोल वालों की नाक रगड़ी थी नाक रगड़ाई थी उन्होंने अमारे उपर अटाक किया गुंडागर्दी करी इकठे हुए हम लोगों ने उनको बताया कि तुम जो गल्ती कर रहो वो गल्ती है इन लोगों के साथ में पंगे मतलो इब यह बैंकाड़े जो है अब फईर कराओं हैं पहले भी हो यह हैं आपने ताड़ा तोड़ा है यह याद होगा डानी क्या नाम था उस गाम का आरे कूंसा कर तो भाई आप लोग आप लोगों को मालू मैंना के जो उसमें मांडी में भी काम करें था फिर मन ने फबलिक के सामने बोला उस ट्रेम पर क्या हुआ तकी पड़ोसी फंच जाएंप पड़ोसी जाएं और पड़ोसी वी और फिर मेरे और HUपी हो जा है तो यह emissions अपने साथ फ़र तो अपने साथ ही गई हैं उन्हें अब हुआ हैंगों अब हरे भी मारे खिलाफ करो तो अभी वो मारे साथी गए हैं क्योंकि जब कूर्ट में खड़े होंगे या जहां भी अगर उनकों में कदमा चलेगा तो बताएंगे ना भई हमने कुन से दस्तावेज लाए था उनके जब आप बैंक कान कों दिये तो मजबूरीम तोड़ने पड़े अब बैंकों की गुंडा कर दिये ऐसे कैसे सेंड कर लेंगा भयापा और मैं आपको बतान लग रहा हूँ 19 नवंबर को जो करनार के अंदर रैली होनी है उसमें आ जाई हो जैस सारे देशने करजे से मुक्ति चाहिए तो देश के जिस वेक्ति को करज से मुक्ति चाहिए करनार आ जाना वहां से करज मुक्ति आपको दे कर भेजेंगे नू समझ लो सारा करजा नू थोड़ी ना आके ले अडानी हमबानी के होंगे 2,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 नहीं तो दुकाने बंद करके इनका बिजनस ठब किया था ना और लोकडाउन भी फ्रोड किसी चीज के नाम पे था और यह उसके बाद जो केमिकल डले उसकी वज़े से नुकसान हो लग रहा उस नुकसान की पर पाई भी लेवांगे जिन जिनके साइड इफेक्टा रहे हैं 19 ने जरूर आयो अगर आपको राजकता से मुक्तिची है तो 19 नवंबर 2023 को संड़े पढ़ता है करनाड के आने की त्यारी कर लो जितने ज़्यादा लोग इसको शेयर करेंगे उतने ज़्यादा लोगों तक पहुचेगा उतने ज़्यादा लोगां के समझ माओगी और मारे 7 ही ताने में है अभी वहाँ से ख़बर आएगी कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं क्या थाने दार का रियेक्शन है अगर जब थाने दार आद चговड़ दिता है गंते आद गंटा साड़े साथ ही होए हैं रहना पड़ेगा तो तीसरे दन कोर्ट से जमानत होगी हम यह कहते हैं बाईया नकनियों को वाँ कि जमानत ही मतले हो अप अथाने के बार ही बैठांगे बिना जमानत के बार आऊंगे जैए अगर जैए कोर्ट यह कि रुफ़तार ही कर रहा है तो और नहीं तो यहां वैसे ही गराँ बेज़ देंगे दोनों ही केसिज में आपका कुछ भी कंडिशन हो मैं आपको बता देता हूँ कि बाई साब चाहे जो मर्जी कंडिशन हो मारे साथियों को अगर यह अंदर करते हैं तो भी जनता सरकार मोर्चा जितेगा और यह छोड़ देते हैं तो भी जनता सरकार मोर्चा जितेगा अंदर कर दिया तो देश में बवाल मचेगा मैं बता रहा हूँ गंटे बरके अंदर आप लोगों के पास मेसेजिज आएंगे मैं अपने इसी वर्ट्स जो डॉक्टर देवेंदर बलारावाडा मेरा फेस्बुक की आईडी है इसी के उपर मैं अपडेट करूँ है इसके भी लिमिट मारलब जो वो है क्या कैते है वो क्या बोलते है उसको रीच रीच इसकी भी मारी होई है इन लोगों ने मारे तो सारे चैनलों की रीच मार रखी है कि किसी पबलिक तक ना पहुँच पाएं ताकि नहीं तो मेरा वो एक करंसी वारी जो वीडियो थी तीन मिलियन पर पहुँच के और फिर वापस उल्टी आगी पच्छीस हजार इप दोबारा फिर साड़े 6 लाग होगी बातो वो तो रोज जाग रहे हैं लोग तो रोज बागलो की तरह समझ रहे हैं देख रहे हैं समझ रहे हैं और सरकार की सारी पुलिस को समझ रहे हैं भाई जिसका कितना ये बड़ा चलान काट रहा था हो पुलिस ने कितना ये बड़ा जुर्माना लगा रहा किया हो बिजलियारान है कितना ये बड़ा जुर्माना लगा रहा किया हो इंकम टेक्स हारान है किसे का कितना ये बड़ा कर जाओ 19 नवंबर 2023 के बाद उसकी अदाएगी जनता सरकार मोर्चा करेगा अगर आप 19 तारीक को वहाँ पोँचते हैं और हमारा साथ दिते हैं तो एक लाख से जादा लोग हम को चाहिए करनाड के अंदर और खटर जहांगा ला लियो तारा 144 ला लियो हमने गिरफतार करके देख लियो हमारे खिलाब कोई भी शडियंतर करके देख लियो हमने मार पीट के देख लियो हमारे उपपर डंडे बरसा के देख लियो यो समझ लियो के एक लाख लोग से पलस लोग करनाड में पोँचने चाहिए और जो भी वहाँ होता है वो जो भी बट्टुकला में होता है थाने में वो हम आपको बताएंगे इसके साथ अपडेट करके ने जैसे भी जो भी स्थिती निकलेगी हम आप साथियों को तक पहुँचेंगे आप शेयर करते रहो ज़्यादा लोगों तक पचाते रहो लिंक को मैक्सिमलोगों तक पचाओ पबलिक को पता लगना चीए कि बेंकों का करजा उतारने का समय आगया है एक एक रुपया चुकता करेंगे कानून के हिसाब से चुकता करेंगे बेंकों ने जो देश की जनता के साथ फ्रॉड किया है उस फ्रॉड का बांडा फोड करेंगे इस पूरे शडियंतिर रॉस्चैल्ड रॉक्फलर बिल गेट सरके इनके तो मैंनु समझ लो इनके डौबरे बिकुमान का काम जंता सरकार मोर्चा करेगा और जो इनके गुलाम है जितनी पुलिटिकल पार्टियों के लोग हैं सारे के सारे की मुँ में दई जमरी है इनके इनने समझ में नहीं आता कि तुमारे जो कॉंसिच्वेंसी में रहने वाड़े लोग है वो बरबाद हो लाग रहे इनको कौनसा पता नहीं है जो तुमारा नेता है तुमारी पार्टी का या हमारी पार्टी का जिसका पिनेता है उनका मालूम नहीं है क्या? बाई साब ये बैंक क्या फोरोड कर रहे हैं? सब पता हैं इनको हमने सब बताया हुआ है नहीं बताया थैहं वीडियो देखें इन मैं ये उसी गेम के साथ हैं उस गेम का बांडा फोर्ड करना जरूरी है और दूसरी बात बता दूँ भाई जो चोर मोध्य हैं जिनोंने मेरा बैग चोरी किया था टोल से देखो आज तक जनता सरकार मोर्चा के किसी कारेकरम में कभी कोई ऐसी चोरी की गटना नहीं हुई उस दिन हमारे साथिया नहीं सोचा कि यहां भी सारे शरीफ लोग होंगे जब कि पता था कि उड़ा तो गुंड़े ही बस हैं तो वहां उनका एक आदमी गूम रहा था इदर उदर पहले दोनोंने सारे सेसी टीवी कैमरे बंद करे जो उसको कवर कर रहे थे फिर मेरा बैग था एक जिसके अंदर मेरा एक मुबाइल है सैमसंग का S9 प्लस जो की मेरे कुछ मतलब यह सम्झों के सारे वीडियो जितने थी उसके अंदर थी सारे जो उस टैम पर शुरूत लेक एक तक की सारे मुबाइल नंबर थे वह सारे वो भी थे इसके अंदर ही औ और वह सब उसके अंदर थे दो ढो अपने द्यान और से लगा ने हैं अची बता दी वह एक गड़ी वहा थी लुमांग के लिया था कि तेरे दे देंगा जब लोग 500 500 के वापस में देंगे एक वा थी एक विर्शिंग ने मेरे को कुछ पैसे निकलवा के दिये थे ड़क साब रस्ते में जुरूत पड़ा तो खर्च हो जाएं एक पचाहजार की गड़ी थी मेर बटवा था जिसमें मेरा ड्राइविंग लाइसेंस था जिसमें मेरा पैन नंबर था जिसमें मेरा वोटर कार्ड था और जिसके अंदर मेरा आधार तो मेरा उंदा नहीं ना इसका तो के करूँगा मैं आड़ी आड़ा तो कुछ चिंदा तो वो सब थेर में सारे के सारा व तो मेरे कागच कागच पचा दे नहीं तो वह और टाइम खराब होएगा और मैं 19 नमबर तक बिना ड्राइविंग लाइसेंस के चालूंगा फिर फिर ड्राइविंग लाइसेंस तो हर सरकार तो मैं उपिय दिखाया करता कोई कागच फिर मनना पंगा लेना पड़ेगा फिर सरकार होना पड़ेगा फिर तुमारी गाड़ी जपत करेंगे फिर रोड़ा होगा सरकार की तो जब मेरा वाई मेरा मेरा जो है मेरा बटवा बटवा बचादो रपीय सारे राख ले वाई आम तो और कर लाएंगा कोई बाद नहीं लेकिन बाकी सारे साथी हैं अब एक आदमें 10-10-15-100-100-100 लोगों तक शेयर करते रहो शेयरिंग पर दूमार थादो बस मतलब नहीं समझो